नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर आनंद एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel पे स्वागत करता हूँ। लंबे अंतराल के बाद आपसे जो है मुखातिब होने का अवसर मुझे मिल रहा है, लेकिन ये जीवन की आपाधापी की वजह से ये काफ़ी लंबा समय जो है आपके बिना ही जो है बीता और मैं प्रयासरत रहूँगा कि अब किसी न किसी तरह से आपसे मैं जुड़ा रहूँ, छोटे या फिर किसी भी समसामयिक मुद्दों को लेकर के भी आपसे जुड़ा रहूँ। आज एक मुद्दा है जिसने मुझे आपके समक्ष प्रस्तुत होने के लिए काफ़ी मुझे प्रेरित किया अंदर से। अभी आपको पता है कि हाल ही में भारत के उच्चतम न्यायालय ने एक निर्णय दिया है जो है प्रोन्नति पे आरक्षण से संबंधित। प्रोन्नति में आरक्षण का संवैधानिक जो प्रावधान है, इससे आप सभी भली भांति परिचित हैं। आज इस लेक्चर को लेकर आपके समक्ष आने का मेरा जो मुख्य प्रयोजन है वो ये है कि आरक्षण में ये जो प्रोन्नति का प्रावधान है, इसके संवैधानिक विकास कैसे हुआ और आरक्षण के मुद्दे को थोड़ा बहुत आपके सामने स्पष्ट करना, इसी उद्देश्य के साथ मैं आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। तो आज का जो मेरा मुख्य लेक्चर का जो टॉपिक है वो है प्रोन्नति में आरक्षण, संवैधानिक प्रावधान और वर्तमान परिदृश्य। ठीक है, promotion in reservation, constitutional provision and current scenario. So <clears throat> इस बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आरक्षण है क्या। अगर साधारण भाषा में हम बात करें कि आरक्षण क्या है, तो आरक्षण के बारे में हम ये कह सकते हैं कि आरक्षण एक ऐसी व्यवस्था है जो समाज में सामाजिक, आर्थिक या शैक्षणिक या राजनैतिक रूप से पिछड़े हुए नागरिकों के वर्ग को लिए सरकार को या राज्य को इस बात के लिए सशक्त करती है कि वो ऐसे पिछड़े वर्ग के लोगों को सशक्त करने के लिए विशेष विधि का निर्माण करें। तो अगर समाज में किसी वर्ग के लिए हम विशेष विधि का निर्माण करने का प्रावधान संविधान या विधि के माध्यम से करते हैं तो कहीं ना कहीं यही आरक्षण का एक मोटा-मोटा स्वरूप है। आरक्षण से आप सब भली भांति परिचित हैं, लेकिन फिर भी आ, ये किस तरीके से काम करता है, क्या है रीजनेबल क्लासिफिकेशन, क्या है आ, जो है आ, वर्ग विधान यानी कि क्लास लेजिस्लेशन और क्या है रीजनेबल क्लासिफिकेशन, इन चीज़ों को चर्चा करते हुए अपने लेक्चर की शुरुआत करूँगा। तो आरक्षण के बारे में हम बात करें, रिजर्वेशन के बारे में हम बात करें, तो reservation means to making several provisions, specific provisions for a several community of the country. कि सम, uh, जो राज्य है या हमारा देश है, हमारे देश के कुछ विशिष्ट वर्गों के लिए कुछ विशिष्ट विधि का निर्माण करना ही क्या है, आरक्षण है। तो आरक्षण काम कैसे करता है इसको भी देखेंगे, और जब हम आरक्षण के काम करने के तरीके को समझ लेंगे तब हम समझेंगे कि आज में जो वर्तमान स्थिति है प्रमोशन में आरक्षण को लेके, इसमें क्या समस्याएँ हैं और अभी वर्तमान परिदृश्य में जो निर्णय आया है इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो आरक्षण क्या है ये हम समझते हैं। आरक्षण के संवैधानिक प्रावधानों को देखते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन ऑफ रिजर्वेशन। अब इसको हम दो तरह से देखें। एक है आपके मूल संविधान में क्या स्थिति थी और वर्तमान संविधान में क्या स्थिति है। ठीक है, ये है आपका बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन और ये है आपका करंट कॉन्स्टिट्यूशन या मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन हम कह सकते हैं। हम बात कर रहे हैं 26 जनवरी 1950 के बारे में, जब हमें हमारा संविधान मिला, संविधान लागू हो गया, तो उस समय के संविधान में क्या स्थिति थी आरक्षण की और आज जो वर्तमान समय चल रहा है इसमें आरक्षण की क्या स्थिति है। देखिए, <clears throat> आरक्षण के वैसे प्रावधान कई सारे हैं, लेकिन जो हमारा लेक्चर है, हमारे लेक्चर की जो परिधि है वो मुख्य रूप से सरकारी सेवाओं में आरक्षण और इससे जुड़े हुए प्रावधान, प्रमोशन में जो आरक्षण के बारे में बात है वहाँ तक सीमित है, लेकिन फिर भी हम इसे देख लेते हैं। आप अगर बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन में देखें तो आपको दिखता है आर्टिकल 16 क्लॉज 4।
आर्टिकल 46, 335, 331, 333, 330, 332 और भी कुछ प्रावधान हैं, लेकिन चूंकि हमारा संबंध इससे भी फिलहाल एक 331 और 333 से है न, यद्यपि कि इसको जो है 104वें संविधान संशोधन के माध्यम से रिपील भी कर दिया गया है। अगर हम बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन में बात करें तो आर्टिकल 16 का क्लॉज 4 है, ठीक है, 46 है, 335 है, और जिससे हमारा सरोकार है वो ये तीन आरक्षण ही के प्रावधान जो है, इन्हीं से इर्द गिर्द हमारा लेक्चर जो है घूमेगा। इससे हमारा कोई जो है संबंध नहीं, लेकिन चूंकि ये राजनैतिक रूप से आपको सशक्त करने के लिए आरक्षण की व्यवस्था जो है की गई है, इसलिए मैंने उस प्रावधान को यहाँ पर लिख दिया है। तो ये आरक्षण के मूल प्रावधान जो है मूल संविधान में थे, और कुछ जो है आपके मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन में निकल कर आए हैं, उनको हम देखेंगे। बेसिकली हमारा जो बिंदु होगा यहाँ होगा सिक्सटीन फोर ए, जो कि सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से आया है, और जिसका जो संबंध है वो है आपका <clears throat> रिजर्वेशन इन प्रमोशन। ठीक है, हमें ये चीज जो है देखनी है। इसको हम शुरू करें इससे पहले हम समझ लें कि हमारे संविधान में एक और आर्टिकल है जो देखने से तो आरक्षण की राह पर एक बहुत बड़ा रोड़ा आपको दिखता है, लेकिन वास्तविक रूप में आरक्षण की उपज का मुख्य कारण ये भी है, और ये भी जो है बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन का मैटर है। यद्यपि कि इसमें जो प्रावधान है ये जुडिशियल इंटरप्रिटेशन से आए हैं। तो पहले हम इस चीज को समझ लेते हैं कि आर्टिकल 14 किस तरह से काम करता है, और फिर इसके बाद हम देखेंगे कि क्या बेसिक प्रोविजंस थे और क्या मॉडर्न प्रोविजंस हैं और क्या जो है कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट्स हुए हैं। केस लॉज के थ्रू स्टेप बाय स्टेप को देखेंगे कि, कि सबसे पहले या सर्वप्रथम किस मामले में यह कहा गया है कि आरक्षण जो है वो प्रत्येक स्तर पर है, ना कि मात्र प्रारंभिक स्तर पर है, और ये क्यों कहा गया है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम आर्टिकल 14 को देखेंगे, क्योंकि <clears throat> अगर हम लिटरल इंटरप्रिटेशन करें, ठीक है, तो लिटरल इंटरप्रिटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखेंगे तो आर्टिकल 14 जो है वो आरक्षण की राह में सबसे बड़ा रोड़ा है। लेकिन आर्टिकल 14 का एक पहलू ऐसा ही है जो आरक्षण को मान्यता प्रदान करता है। तो पहले उस चीज को हम समझ लेते हैं।
अनुच्छेद 14 या आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 में दो टर्म का यूज किया गया है, इक्वालिटी बिफोर लॉ और दूसरा है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, यानी विधि के समक्ष समता। ठीक है, विधि का समान संरक्षण। विधि के समक्ष समता, विधि का समान संरक्षण, ये दो पद हैं। ये ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से आया है और ये अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से। ठीक, अब जरा इसको समझ लीजिए कि ये जो है नेगेटिव इन नेचर है, यानी नकारात्मक है, और ये पॉजिटिव है, यानी सकारात्मक। वैसे पूरे के पूरे जो भाग तीन के प्रावधान हैं वो नेगेटिव हैं, जिसको फर्स्ट जनरेशन ह्यूमन राइट्स भी कहते हैं या सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स भी कहते हैं, ये नेगेटिव राइट्स भी हैं, क्योंकि आप जब भी देखेंगे किसी भी आर्टिकल को पढ़ेंगे, जैसे no person shall be deprived of his life and personal liberty except the procedure established by law, या state shall not deny to any person from equal, uh, to equality before law and equal protection of law. तो नॉट की बात है, यानी स्टेट ये नहीं करेगा, तो इसलिए ये नकारात्मक अधिकार बन जाते हैं। लेकिन ये जो दो पद हैं जो कि अनुच्छेद 14 में वर्णित हैं, इनके बारे में बात कर लें, ये है सकारात्मक। ये राज्य के ऊपर एक सकारात्मक जो है आ, कर्तव्य अधिरोपित करता है, और वो क्या है कि अपलिफ्ट करिए विधियों का समान संरक्षण। तो विधियों का समान संरक्षण उन्हीं लोगों को मिल सकता है जिनको समान रूप से अवसर प्रदान किया जाए। विधियों का समान संरक्षण एक सकारात्मक प्रावधान है और ये कहता है कि जो भी राज्य में सामाजिक रूप से, सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक, ठीक है, रूप से जो लोग भी पिछड़े हुए हैं, जिनको समाज में समान जो है व्यवहार नहीं मिला या समाज में वो पिछड़े रहे हैं, आर्थिक रूप से उनकी जो उन्नति नहीं हो पाई इसलिए वो पिछड़े हुए हैं, या शैक्षणिक रूप से भी वो इसलिए पिछड़े हुए हैं क्योंकि उनको शिक्षा का पर्याप्त अवसर प्राप्त नहीं हुआ, ये पिछड़े हुए लोग हैं। इन पिछड़े हुए लोगों को आपको क्या करना है, अपलिफ्ट करना है, यानी इनका उद्धार करना है। और जब तक आप उद्धार नहीं करेंगे तब तक क्या होगा, संविधान की उद्देशिका में वर्णित जो सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट है, सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट यानी समाजवाद नहीं हो पाएगा, क्योंकि समाजवाद का मतलब ही है कि प्रत्येक व्यक्ति समाज में क्या हो, समान हो। तो समान स्तर पे लाना है। तो उदाहरण के रूप में मान लीजिए कि एक व्यक्ति जिसकी आय एक हजार रुपए है और एक व्यक्ति जिसकी आय दस लाख रुपए है, ठीक है, दस लाख रुपए, ये दोनों आपस में समान है, इनके बीच में आर्थिक असमानता है। तो इस आर्थिक असमानता को दूर करने के लिए सरकार के ऊपर यह कर्तव्य है कि वो क्या करे, इसको सामान बनाए, यानी इसकी जो आय है इस आय में वृद्धि करे। अगर कोई व्यक्ति शैक्षणिक रूप से पिछड़ा हुआ है तो इसको शिक्षा में आगे बढ़ाने के लिए सरकार इसके पक्ष में क्या करे, सीटों को सुरक्षित करे, यानी कि रिजर्वेशन दे। तो यह पॉजिटिव इन नेचर है और इसका काम ही है कि समाज का जो निचला वर्ग है उसको आप अपलिफ्ट करें, उसको ऊपर लाएँ और ऊपर ला करके समाज में समानता लाने का प्रयास करें। तो ये पॉजिटिव इन नेचर है। ये समाज में जो लोग भी निचले तबके पे हैं उनको मुख्य धारा में जोड़ने, उनको अपलिफ्ट करने के बारे में राज्य के ऊपर एक सकारात्मक जो है कर्तव्य अधिरोपित करता है। ये नेगेटिव इन नेचर है। नेगेटिव इन नेचर कहता है कि समाज में जितने भी लोग समान हैं, ठीक है, यानी कि मान लीजिए चार लोग हैं और चारों की आय एक एक हजार रुपए है, ठीक है, चारों की आय क्या है, एक एक हजार रुपए है, तो इन लोगों के बीच में आपको विभेदकारी कानून नहीं बनाने हैं, यानी कि ये नेगेटिव है, आपको ऐसा काम नहीं करना है, आपको समानों के साथ समान व्यवहार करना है, यानी कि ये सब क्या है, आपस में समान है, तो इनके साथ समान व्यवहार करना है। लेकिन सपोज करिए कि एक व्यक्ति ऐसा है जिसकी आय एक हजार रुपए है और एक व्यक्ति ऐसा है जिसकी आय सौ रुपए है, ठीक है, ये दोनों समान नहीं है, ये दोनों असमान है, और इन लोगों के ऊपर ये विधि के समक्ष समता का प्रिंसिपल अगर हम साधारण तरीके से लागू कर दें, फॉर एग्जाम्पल कि सरकार की एक स्कीम आई, जिस सरकार की स्कीम में कहा कि वो व्यक्ति जिसकी आय एक हजार रुपए है उसके बच्चे को स्कूल की फीस क्या होगी, माफ हो जाएगी, ठीक है। जिसकी जो है सौ रुपए है उसके बच्चे की फीस भी क्या होगी, माफ हो जाएगी। तो क्या ये जो है सही है? नहीं। क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी जो है दोनों अलग-अलग क्लास को बिलोंग करते हैं, इन दोनों में समानता नहीं है। आपको इनके लिए विशेष प्रावधान करना है या इनके लिए विशेष प्रावधान करना है, दोनों आपस में समान नहीं है, दोनों अलग-अलग है, ठीक है। और इन दोनों को अगर हम एक दृष्टिकोण से देखें, यानी दोनों के लिए अगर हम सेम लॉ लगाएं, तो ये क्या होगा, समानता नहीं होगी बल्कि असमानता होगी, क्योंकि समानता समानों के मध्य होती है, न कि असमानों के मध्य। दूसरे उदाहरण के रूप में समझिए कि एक व्यक्ति है जिसकी आय दस हजार रुपए है और एक व्यक्ति है जिसकी आय एक हजार रुपए है, ठीक है। सरकार का यह कहना है कि जिनकी दस हजार रुपए आय है इनको भी कोई टैक्स नहीं देना है, या इनके टैक्स में हम जो है आ, इनसे जो है पांच परसेंट का टैक्स लेंगे, जिनकी आय एक हजार है इनसे भी पांच परसेंट का टैक्स लेंगे। तो क्या ये इक्वलिटी अप्लीकेबल हो रही है? नहीं, क्योंकि दोनों इक्वल नहीं है। इक्वल्स अमोंग्स इक्वलिटी होती है, न कि अनइक्वल अमोंग्स इक्वलिटी होगी, ठीक है। इक्वलिटी अमोंग्स इक्वल, समानों के मध्य समता होगी, न कि असमानों के मध्य। <coughs> तो ये जो प्रावधान है ये समाज में पिछड़े हुए या फिर जिस तरह से जो लोग पिछड़े हुए हैं आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक रूप से, उनको अपलिफ्ट करने की बात करता है कि उनको अपलिफ्ट कर दीजिए। और ये कहता है कि जो लोग समान है उनको समान दृष्टिकोण से देखिए, तो समान है उनको समान दृष्टिकोण से देखना है। अब इसमें बात क्या है <coughs> कि अनुच्छेद चौदह में दो बातों की जिक्र किया गया है। अनुच्छेद चौदह में आप पढ़ते हैं कि ये क्या करता है, वर्ग विधान को निषेध करता है, यानी restrict class class legislation but allows reasonable classification, किंतु युक्त युक्त वर्गीकरण को मान्यता प्रदान करता है, ठीक है। ये बात आप सब जानते हैं, किस तरीके से काम करता है इसके बीच में जाने की जरूरत नहीं है, वो स्पेसिफिक लेक्चर्स जब उस हिसाब से बनेंगे तो उसको बता दूंगा मैं। तो वर्ग विधान को निषेध करता है, युक्त युक्त वर्गीकरण को मान्यता प्रदान करता है। दो इस जो ये जो फ्रेज है आपका, इसका संबंध इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ दोनों से है। वर्ग विधान को निषेध करता है का मतलब क्या है, इसका संबंध है आपका इक्वलिटी बिफोर लॉ से, यानी कि आप एक क्लास के लोगों के बीच में अलग-अलग लॉ नहीं बनाएंगे। जैसे उदाहरण के रूप में अगर दो छात्र हैं जो सामान्य वर्ग के हैं, ठीक है, इन सामान्य वर्ग के दो छात्रों के बीच में आप जो है अलग अलग लॉ नहीं बनाएँगे, इन दोनों के ऊपर एक ही लॉ अप्लीकेबल होगा, क्योंकि ये इक्वल लोग हैं और इक्वलिटी अमोंग्स इक्वल का कॉन्सेप्ट चलता है। ठीक है, लेकिन दो असमान लोगों के बीच में आप एक समान कानून नहीं बना सकते। जैसे कि क्या है, एक पुरुष है और एक महिला है, महिला को आरक्षण आपने दिया, तो महिला को आरक्षण क्यों दे रहे हैं? क्योंकि दोनों अलग-अलग क्लास को बिलोंग करते हैं। तो वर्ग विधान को निषेध कर दिया, नहीं हर अलग-अलग वर्ग, एक वर्ग के लोगों के लिए अलग-अलग कानून जो है नहीं बनेगा। एक वर्ग के एक कानून होगा, दूसरे वर्ग का अलग कानून होगा और दोनों एक दूसरे को सेपरेट करते हैं। युक्ति युक्त वर्गीकरण को मान्यता प्रदान करता है कि मतलब कि एक व्यक्ति जो और दूसरे व्यक्ति, इन दो व्यक्तियों के बीच में अगर अलग-अलग करने के लिए कोई हमारे पास कारण है, जैसे कि ये व्यक्ति क्या है, पिछड़ा हुआ है, चाहे वो सामाजिक रूप से पिछड़ा है, आर्थिक रूप से पिछड़ा है, आपका शैक्षणिक रूप से पिछड़ा है या महिला है, ठीक है, ये कहता है कि ये अलग है और ये अलग है। अब इन दोनों को हम एक रूल से अगर दोनों पे एप्लीकेबल कर दें, यानी कि दोनों के ऊपर एक रूल एप्लीकेबल कर दें, तो क्या होगा, इक्वलिटी बिफोर लॉ होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इक्वलिटी बिफोर लॉ होती है amongst equal and they both are not equal, they are separate with each other because the one side belong from a general class and other side is belong either from the OBC caste, the SC और ST और माइट बी फीमेल। हो सकता है कि ये अलग हो, तो ये अलग है और दोनों को एक पहलू में हम नहीं रख सकते, एक समान दृष्टिकोण नहीं रख सकते। तो अगर रखेंगे तो इसका वॉयलेशन होगा, तो इसलिए कहता है कि समानों के मध्य समानता करिए। अब आप इसको समझ लीजिए, तो वर्ग विधान को निषेध करता है का मतलब यही है कि इक्वलिटी अमोंग्स इक्वल होगी और अलग-अलग क्लास के लिए अलग-अलग लॉ हो सकते हैं, लेकिन एक क्लास के दो लोगों के लिए एक अलग-अलग लॉ नहीं होंगे, एक ही होगा। जैसे दो महिलाओं के लिए एक ही लॉ होगा, अगर लेकिन वही महिला किसी शेड्यूल्ड कास्ट से बिलोंग करती है और एक जो है जनरल से करती है, तो दोनों अलग-अलग क्लास बन जाते हैं और दोनों अलग-अलग क्लास के लिए कानून हम बना सकते हैं। लेकिन दो S C कोटे की महिलाएँ अगर हैं तो उन दोनों के लिए अलग-अलग हम कानून अगर बनाते हैं तो क्या होगा, इसका वायलेशन होगा। ये वाला जो प्रोविजन है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ये ही जो है क्या करता है, रीजनेबल क्लासिफिकेशन को वैलिडेट करता है। ठीक है, रीजनेबल क्लासिफिकेशन की वैलिडिटी यही देता है और कहता है कि अगर हमारे पास कोई रीजन है कि हम दो लोगों के बीच में क्या करें, आ, क्लासिफिकेशन करें, वर्गीकरण करें उनका, तो ऐसा करना सही है, ये इक्वलिटी का क्या है, वायलेशन नहीं है। अब अगर इस प्रोविजन को हम देखें, इसके स्पेसिफिक एक्सप्लेनेशंस आपको आगे के फर्दर आर्टिकल्स में दिखाई देते हैं। जैसे अगर हम बात करें इसके स्पेसिफिक एक्सप्लेनेशन की तो आपको यह दिखता है आर्टिकल 15 के क्लॉज 1 में और कहीं ना कहीं 2 में भी, और हालाँकि 2 का संबंध जो है वो प्राइवेट व्यक्तियों के विरुद्ध है कि प्राइवेट व्यक्ति भी क्या करते हैं, अगर आपके सामान्य रूप से मौलिक अधिकार का उल्लंघन करते हैं, जो अनुच्छेद 15 का उल्लंघन है, तो उस पे उपचार है। अनुच्छेद 16 का खंड 2, ठीक है। ये इसके क्या है, स्पेसिफिक एक्सप्लेनेशन है कि वर्ग विधान को निषेध करेगा, तो इसका मतलब यही है कि अब आर्टिकल अगर 15 की हम बात करें तो स्टेट क्या करेगा, रिलीजियन के बेस पे, ठीक है, race, caste, sex, place of birth, ये पाँच आधार हैं, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान। और आर्टिकल 16 के क्लॉज 2 में आपको दो जो है मिल जाते हैं। एक आपका डिसेंट जो है, यानी धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान, निवास स्थान और उद्भव, दो अलग जो है आपको आधार मिल जाते हैं निवास स्थान और उद्भव के रूप में। तो ये वही है कि आप जो है इन आधारों पर किसी से भी विभेद नहीं करेंगे। यही चीज आर्टिकल 16 कहती है, आर्टिकल 15 कहता है कि स्टेट जो है इन में से किसी भी ग्राउंड पे क्या करेगा, सिर्फ केवल इसमें से किसी भी एक ग्राउंड पे किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा। लेकिन जो रीजनेबल क्लासिफिकेशन वाला प्रोविजन है वो वैलिडेट हो जाता है आर्टिकल 15 के क्लॉज 3, क्लॉज 4, क्लॉज आपका 5 और अब नया क्लॉज 103rd constitutional amendment से क्लॉज 6। फिर आर्टिकल 16 में 4A पहले 3, 4, 4A, 4B, 5 और 6, ये रीजनेबल क्लासिफिकेशन के विशिष्ट उदाहरण है। यानी कि जो इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का है, तो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ देने के लिए हमको सोसाइटी में अपलिफ्टमेंट करना है। उन अपलिफ्टमेंट करने का प्रोविजन जो है यहाँ पे दिया हुआ है, जो महिलाओं को जो है पंद्रह तीन में महिलाओं के लिए आरक्षण की बात करता है, पंद्रह चार में जो है बैकवर्ड क्लासेस के लिए जो शैक्षणिक और सामाजिक रूप से बैकवर्ड है उनके लिए बात करता है, और इसके बाद से क्लॉज 5 में शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश की बात है, क्लॉज 6 में जो है 10% रिजर्वेशन की बात है, और इस तरह से यहाँ भी प्रावधान है। जबकि क्लॉज आपका 1 क्या कहता है कि रिलीजन के बेसिस पे या कास्ट के बेसिस पे, तो कास्ट के बेसिस पे आपको डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है, लेकिन 15 क्लॉज 3 में state has entitled to make specific law for the protection of womens and childs, यानी कि महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष विधि का निर्माण करने का प्रावधान करता है।
पंद्रह चार की हम बात कर ले, पंद्रह छह की बात कर ले, सोलह चार की बात कर ले, ये क्या है? सब जाति के आधार पर बात करता है, ठीक है। S C सोलह चार में तो खैर इसके बारे में बात नहीं है, लेकिन सोलह चार ए, सोलह चार B, S C, S T, तो ये क्या है? कास्ट के बेसिस पे है। तो क्या ये आर्टिकल 14 का वायलेशन नहीं है? तो आंसर है नो। क्यों? क्योंकि ये रीजनेबल क्लासिफिकेशन से प्रोटेक्टेड है। तो आर्टिकल 14 भी बेसिकली टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक है इक्वलिटी बिफोर लॉ और दूसरा इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। एक का अप्रोच जो है वो नेगेटिव है और दूसरे का पॉजिटिव है। पॉजिटिविटी में स्टेट को क्या करना है? करना है, क्या करना है? अपलिफ्ट करना है। नेगेटिव सेंस में जब अपलिफ्ट है सब लोग और एक ही क्लास को बिलोंग कर रहे हैं, उन एक क्लास के लोगों के बीच में अलग-अलग लॉ नहीं बनाना है, लेकिन एक अलग दो क्लास के दो अलग-अलग क्लास के पीपल्स के बीच में अलग-अलग लॉ बना सकते हैं। तो अगर वैसा लॉ बनाना जरूरी है समाज में समानता लाने के लिए, क्योंकि बिना समानता लाए वो होगा नहीं, और समानता लाने के लिए क्या है, विशेष प्रावधान करना है, यानी आरक्षण देना। जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि सरकार के द्वारा किसी विशेष वर्ग के लिए विशेष विधि का निर्माण करना ही मूल रूप से आरक्षण की बात है। तो इस तरह से प्रोटेक्टेड होता है। खैर हम इसको समझ चुके हैं। अब बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रोविजन रहे हैं उनकी बात हम कर लें। सबसे पहले हम देख लेते हैं आर्टिकल 16 के क्लॉज 4 को। आर्टिकल 16 का क्लॉज 4 कहता है कि nothing of this article shall prevent state to make special provisions for the purpose of special provisions for backward classes whose presentation is not adequate in the service and a service or post or in the matter of appointment under the state or union। यानी कि इस अनुच्छेद की कोई भी बात राज्य को आ, जो <clears throat> ऐसे व्यक्ति हैं बैकवर्ड क्लास के पिछड़े हुए नागरिकों के ऐसे वर्ग के लिए जिसका राज्य की राय में राज्य के अधीन सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, उनके लिए विशेष विधि का निर्माण करे। यहाँ पे एससी और एसटी की कोई बात नहीं करता, लेकिन पिछड़े वर्ग में यहाँ सब लगभग शामिल है। यहाँ पिछड़े वर्ग का मैटर वो नहीं है जो पिछड़ी क्लास से या पिछड़े जो जाति है, ठीक है, जो 27% के आरक्षण की बात होती है उससे रिलेटेड नहीं है। यहाँ सब लोगों के बारे में बात लगभग होती है। तो पिछड़ा वर्ग जो है जो कि समाज में पिछड़ा हुआ है। दूसरा आपको प्रोविजन देखने को मिलता है आर्टिकल 46 में। आर्टिकल 46 जो है वो स्टेट के ऊपर एक पॉजिटिव ड्यूटी लगाता है, क्योंकि आपको पता है कि पार्ट 4 जो है यानी कि directive principles of state policies जो है वो पॉजिटिव इन नेचर है। इनको सेकेंड जनरेशन ह्यूमन राइट या economical, social and cultural human right के रूप में भी हम जानते हैं। ये राज्य के ऊपर एक सकारात्मक भूमिका क्या करता है, अधिरोपित करता है, एक सकारात्मक कर्तव्य है। जैसे आप देखेंगे तो लिखता है स्टेट शैल एंडेवर, तो राज्य प्रयास करेगा। तो अनुच्छेद 46 को अगर हम देखते हैं तो अनुच्छेद 46 में क्या है कि promotion of educational and economical interest of scheduled caste and scheduled tribe and other weaker section, weaker section of society, यानी कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और समाज के अन्य पिछड़े वर्गों के लिए जो सेक्शन है उनके शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों को बढ़ावा देने के लिए एक पॉजिटिव है। और हर बार जब स्टेट ने रिजर्वेशन देने की कोशिश की है शुरुआती समय में, तो उसने अनुच्छेद 46 का सहारा लिया है कि राज्य के या संविधान निर्माताओं ने हमारे ऊपर यह कर्तव्य अधिरोपित किया है कि हम ऐसे वर्गों के लिए विशेष प्रावधान करें, और अगर हम ऐसे वर्गों के लिए विशेष प्रावधान कर रहे हैं तो ये अनुच्छेद 29 के खंड 2 का या अनुच्छेद 15 का वॉयलेशन नहीं है। ठीक है, ऐसे केसेस जो है कई बार देखने को मिले हैं, उनको डिस्कस किया जा सकता है, उन पे अगर विशेष लेक्चर्स जो है लेके आए। तीसरा जो प्रोविजन आपको देखने को मिलता है जो हमारे काम का है वो है 335। 335 के बारे में अगर हम बात करें तो ये कहता है कि क्लेम जो होगा शेड्यूल्ड कास्ट के लोगों का और शेड्यूल्ड ट्राइब के लोगों का नौकरियों के मामले में, यानी कि on the matter of employment और the post under the union और स्टेट, यानी राज्य के अधीन सेवाओं में और जो है संघ के अधीन की सेवाओं में जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के दावे हैं वो दावे तो सही है, लेकिन एक चीज को आप ध्यान में रखेंगे और वो क्या है, प्रशासन की दक्षता। यानी प्रशासन की दक्षता को बनाए रखने के साथ ही साथ ऐसे दावों को स्वीकार जो है किया जाना चाहिए। <clears throat> इंग्लिश में बात करें अगर हम तो एफिशिएंसी, एफिशिएंसी इन एडमिनिस्ट्रेशन, क्योंकि अब आगे जो प्रमोशन की बात आएगी उसमें आपका अनुच्छेद 335 की बड़ी अहम भूमिका है। ठीक है, ये प्रावधान जो है आपको दिखाई देते हैं। तो ये जो है आपके बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन में वो प्रावधान है जिसका संबंध हमारे जो है आज के लेक्चर से है। यद्यपि कि मैंने बताया कि और भी प्रावधान है लेकिन उनसे हमारा कोई सरोकार नहीं है। हमारा संबंध जो है वो इससे है कि 335 में ये बात की गई है कि आप आरक्षण दीजिए लेकिन प्रशासन की दक्षता को बनाए रखने का प्रयास कीजिए। अब कुछ इसमें डेवलपमेंट्स भी हुए हैं, यानी मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन आया है। इसमें मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन में मैंने बताया कि आपके पास आर्टिकल 16(4A आया, 16(4B आया, ये जो है मुख्य रूप से प्रावधान है। 16(4)(6 आया, ये जो है मुख्य रूप से प्रावधान है, इन पे ध्यान रखने की जरूरत है। खैर हम इनको समझ ही रहे हैं, लेकिन हमारा सरोकार है आर्टिकल 16(4A से, जिससे पे हम डिस्कस करेंगे कि ये क्या है और किस तरीके से काम करता है।
तो चलिए इसको शुरू करते हैं कि प्रमोशन में रिजर्वेशन के कॉन्सेप्ट आया कहां से है। हम एक चीज ये समझ चुके हैं कि आरक्षण की प्रणाली कैसे काम करती है और प्रमोशन इन रिजर्वेशन जो है वो पूरी तरह से क्या है, वैलिड है। लेकिन इसकी शुरुआत कैसे हुई है और इतने समय बीत जाने के पश्चात भी प्रमोशन में रिजर्वेशन क्यों नहीं मिल पा रही, क्या मुख्य जुर्म है, संवैधानिक कारण है, राजनीतिक कारणों पे मैं नहीं जाना चाहता कि उसमें पॉलिटिकल will की कमी है या नहीं है, लेकिन संवैधानिक प्रावधान क्या है और क्या कारण है और इसके पीछे जो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स आए हैं, जो एक जजमेंट्स की छह या सात जजमेंट्स की पूरी सीरीज है, उनको आपके सामने बैक टू बैक मैं रखूंगा। चलिए तो बने रहिए मेरे साथ। चीजें अगर आपको पसंद आ रही हैं तो चैनल को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए तो देखिए, जो प्रोन्नति में आरक्षण है या रिजर्वेशन इन प्रमोशन है, इसकी सर्वप्रथम जो है मांग की गई है। केस लॉ है इस पे, general manager southern railway versus Rangachari AIR 1962 supreme court, और इसके बाद एक जजमेंट और रहा है state of Kerala versus N M Thomas 1976। देखिए, इस मैटर में सबसे पहले जो है रिजर्वेशन जो है प्रमोशन में देने की कोशिश की गई थी, और जब रिजर्वेशन प्रमोशन में देने की कोशिश की गई थी तो उसको वैलिडेट भी किया था कोर्ट ने, और कोर्ट ने जब इंटरप्रिटेशन किया आर्टिकल 16 का, जो कि <clears throat> एम्प्लॉयमेंट के मैटर पे या अपॉर्चुनिटीज जो है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के मैटर में इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की बात करता है, यानी कि अवसर की समता के बारे में बात करता है राज्य के अधीन पे पदों पे और जो है नौकरियों में आरक्षण के बारे में जो बात करता है, उस पर सर्वप्रथम इसकी बात हुई थी कि क्या जो ये आरक्षण है, ये आरक्षण सिर्फ नियुक्ति के समय है या नियुक्ति के बाद अन्य चरणों पर भी ये दिया जा सकता है। तब आर्टिकल 16 में जो टर्मिनोलॉजी यूज की गई है, matters related Matters related to the appointment. जल्दी जल्दी इसे खत्म करेंगे, बहुत लंबा लेक्चर को नहीं करना है। Matters related to the appointment, तो matters related to the appointment terminology use की गई है, एक फ्रेज यूज किया गया और इस फ्रेज को ही जो है इंटरप्रिटेट करके कोर्ट ने कहा कि जो आरक्षण है आपका, वो आरक्षण मात्र प्रारंभिक चरण पर ही नहीं है, बल्कि इसके बाद आगे के अन्य चरणों पर भी है। और इसी अनुक्रम में उन्होंने कहा, न्यायालय का यह मानना है कि जो आरक्षण है वो प्रोन्नति के मामले में भी है, यानी कि प्रोन्नति में भी आरक्षण जो है वो वैलिडेट है, क्योंकि matters related to the appointment है। ठीक है, प्रावधान यानी कि जो है नियुक्तियों से संबंधित प्रावधानों के मामले में मैटर्स जो है, मुद्दे जो है, उसमें आरक्षण जो है अवसर की समता होगी। तो चूंकि मैटर्स लिखा हुआ है इसलिए इसमें फॉर द फर्स्ट टाइम इसकी बात की गई थी और बाद में state of Kerala versus N M Thomas के केस में भी इसको वैलिड ठहराया गया। लेकिन इसके बाद आपको पता है कि जो बीपी मंडल और बीपी मंडल के अध्यक्षता में जो है मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई थी, उसको चैलेंज किया गया था और लगभग 10 बड़े मुद्दे थे मंडल कमीशन केस में। उन सारे मुद्दों में से 3 जो प्रावधान है बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। एक है प्रमोशन, जो रिजर्वेशन इन प्रमोशन वाला मैटर, दूसरा है आपका कैरी फॉरवर्ड रूल और तीसरी चीज है कि बैकवर्डनेस कैसे डिसाइड होती है। तो खैर हमारा मुद्दा जो है सिर्फ प्रोन्नति वाले मुद्दे पर आज हम देख रहे हैं, कैरी फॉरवर्ड रूल या जो है अग्रनयन का सिद्धांत जो है उसको फिर कभी देखेंगे, उस पर हम बात करते हैं। तो इसके बाद जो जजमेंट आया है Indira Sawhney versus Union of India 1993 Supreme Court, 9 जजेस की बेंच का ये जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का डिसीजन था और इस मैटर में काफी सारे मुद्दों को उठाया गया था। एक मुद्दा उसमें से ये था कि क्या जो है रिजर्वेशन प्रमोशन में मिल सकती है, प्रमोशन के मैटर में रिजर्वेशन मिल सकती है या नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने जो है इंटरप्रिटेट किया इस प्रोविजन का और अपने प्रीवियस डिसीजंस को ओवररूल करते हुए कहा कि जो आरक्षण है, आरक्षण मात्र प्रारंभिक नियुक्तियों तक है।
ठीक, आप इसको नौकरियों के हर चरण में ये आरक्षण आपको नहीं मिलेगा और प्रमोशन में आरक्षण आपको नहीं मिलेगा क्योंकि ये मात्र ये प्रारंभिक नियुक्तियों तक है। और जिन राज्यों ने प्रमोशन में रिजर्वेशन दिया है वो उन्हें पांच साल में क्या करे, खत्म कर ले। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का डिसीजन था और जो है नाइन जजेस की बेंच से डिसाइड हुआ था। 1993 में जो है ये जजमेंट आया और 1993 में इस जजमेंट के आने के दो वर्ष के बाद ही यानी 1995 में <clears throat> विधायिका ने अपनी सर्वोच्चता को स्थापित करने के लिए क्या किया, सतहत्तरवां संविधान संशोधन लाया आर्टिकल 16 में और जोड़ा गया क्या, आर्टिकल 16 4 ए। आर्टिकल 16 4 ए 1995 में सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू क्या किया गया, जोड़ दिया गया, जो क्या कहता था कि प्रमोशन में रिजर्वेशन जो है वो वैलिड है और प्रमोशन में रिजर्वेशन जो है दिया जा सकता है। हालांकि बाद में जाके पचासीवें संविधान संशोधन के माध्यम से इसमें अनुवर्ती वरिष्ठता या कंसीक्वेंटल सीनियरिटी का प्रोविजन आया है, जिसको मैं अगले जो है लेक्चर का पार्ट बनाऊंगा, उसको डिस्कस करेंगे। तो 16 4 ए के थ्रू जो क्या किया गया, रिजर्वेशन इन प्रमोशन को वैलिडेट कर दिया गया और इसको एक संवैधानिक प्रावधान बना दिया गया, जिसके माध्यम से प्रमोशन के मैटर्स में रिजर्वेशन मिल सकता है। और प्रमोशन के मैटर्स पे रिजर्वेशन जो है वो मिलता है किसको, S C को और एसटी को। ठीक है, ये प्रोविजन ओबीसी कास्ट के ऊपर अप्लीकेबल नहीं है। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और आप जानते हैं कि मंडल कमीशन के केस में यह कह दिया गया था कि पिछड़ेपन के निर्धारण का आधार, क्योंकि अनुच्छेद 16(4 जो कि शुरू से ही संविधान में है, वहां पे पिछड़े वर्ग की बात की गई थी, तो कहा गया कि पिछड़ेपन का निर्धारण क्या होगा, तो पिछड़ेपन के निर्धारण में बालाजी के केस में जाति को जो है आधार मानने से इनकार कर दिया था, लेकिन मंडल कमीशन के केस में जाति को मान लिया गया था। और आप देख रहे हैं कि मंडल कमीशन की रिपोर्ट में भी जो है जातियों के आधार पे ही जो है S C और एसटी के लोगों को सम्मिलित जो है माना गया था। तो ये प्रावधान था। इतनी बात हो गई कि सतहत्तरवें संविधान संशोधन में इसको वैलिडेट कर दिया गया। अब इसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट के डेवलपमेंट्स हुए हैं और वर्तमान स्थिति पे हमें पहुंचने के लिए सिर्फ चार केसेस का जो है सफर तय करना है, तो बने रहिए।
सतहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से प्रोन्नति में आरक्षण को वैलिडेट तो कर दिया गया और इस बारे में आन जो है आरक्षण दिया जाना राज्यों ने प्रारंभ कर दिया। अब इसके बाद जो सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, यानी सतहत्तरवां संविधान संशोधन है, इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को M Nagaraj M Nagaraj versus Union of India 2006 Supreme Court के मैटर में इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 46 का जो है सहारा लिया। आर्टिकल 46 में कि उन्होंने कहा कि आ, जो <clears throat> अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा जो सेक्शन सेक्शन है, वीकर सेक्शन है, दुर्बल वर्ग है, उनके सामाजिक और शैक्षणिक, आर्थिक और शैक्षणिक विस्तार के बारे में बात करता है। तो इनके आर्थिक हितों को संरक्षण करना भी कहीं ना कहीं आवश्यक है। तो 46 और साथ में आर्टिकल 17 को कहा कि समाज से छुआछूत या अनटचेबिलिटी के प्रावधान को समाप्त करने में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है और सामाजिक समाजवाद लाना भी इसके लिए जरूरी है। उन्होंने कहा कि ठीक है, सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पूरे तरह से वैलिड है, लेकिन इसका पॉलिटिकल मिसयूज ना हो, इसके लिए गाइडलाइंस दी और कहा कि जब भी आप आ, प्रमोशन में रिजर्वेशन देने की कोशिश करेंगे तो प्रमोशन में रिजर्वेशन देने वाले उस मैटर में आपको कुछ चीजें क्या करनी होंगी, प्रूव करनी होगी। पहली चीज कि <clears throat> said class to whom state is going to provide reservation must be backward. अर्थात राज्य जिस व्यक्ति को, जिस वर्ग को प्रमोशन में रिजर्वेशन देने जा रहा है वो पिछड़ा होना चाहिए। पिछड़ा होने का मतलब पिछड़ी जाति से नहीं है, मैं बार-बार ये कह रहा हूं। पिछड़ा होने का मतलब है कि समाज में पिछड़ा हुआ, वो S C है और एस टी है। इस बारे में आर्टिकल 16 के क्लॉज 4 में बता दिया गया, फोर ए में बता दिया गया कि S C और एस टी को ही मिलेगा। तो पिछड़ेपन का डेटा आपको लाना होगा कि सबसे पहले आप ये बताइए कि वो व्यक्ति पिछड़ा है। दूसरा ये कि आपको पता है कि आर्टिकल 16 4 में और आर्टिकल 16 4 ए में जो रिजर्वेशन का ग्राउंड है वो क्या है, एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन, यानी पर्याप्त प्रतिनिधित्व।
तो अगर कोई वर्ग ऐसा है जिसका किसी क्लास में, जिस क्लास में आप उसको एक वर्ग से, जैसे क्लास सी से क्लास बी में अगर प्रमोट करने जा रहे हैं, तो क्लास बी की उस नौकरियों में उस वर्ग का क्या है, एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है, ठीक है। अगर एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है into the view of state, यानी राज्य के दृष्टिकोण में या राज्य की राय में पर्याप्त नहीं है प्रतिनिधित्व, तो ही आप आरक्षण दे सकते हैं। तो आपको इस बात का डेटा, सेकंड बात कही M.Nagraj के केस में कि आपको इस बात का डेटा देना होगा कि जिस वर्ग में आप उसको प्रमोट कर रहे हैं उस वर्ग में उनका क्या है, पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है। और तीसरी बात क्या कही कि you also must prove कि जो आप रिजर्वेशन देंगे, ठीक है, वो reservation efficiency, efficiency of administration will not affect, ठीक है, यानी कि वही 335 वाली बात जो प्रशासन की दक्षता को बनाए रखने के बारे में बात करती है, जब भी आप आरक्षण देंगे, उसी के बारे में कहा कि जब आप देने जा रहे हैं प्रमोशन इन रिजर्वेशन तो उससे एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रशासन की दक्षता प्रभावित नहीं होगी। उसी दावे के अधीन रहते हुए ही आप क्या कर सकते हैं, रिजर्वेशन दे सकते हैं आपके प्रोन्नति के मैटर्स में। तो ये बात थी। अब ये तीन चीजों का डेटा लाना सरकार के लिए एक टेढ़ी खीर जैसा है कि पर्याप्त प्रतिनिधित्व का डेटा कैसे निकाला जाए, ठीक है, कि किस क्लास में, क्योंकि एक क्लास की नौकरियों में कई विभाग हैं, कई विभागों को देखा जाए या कैसे देखा जाए। दूसरी चीज की एडमिनिस्ट्रेटिव, अ, एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन प्रभावित होगी या नहीं, इसका कोई पैरामीटर नहीं कि कैसे होगा। अब इस निर्णय के आ जाने के उपरांत ही प्रमोशन में रिजर्वेशन दिया जाना बहुत ही ज्यादा कठिन हो गया। अब जब ये प्रमोशन में रिजर्वेशन दिया जाना बहुत ही ज्यादा कठिन हो गया तो इसकी जो निर्णय आया था, इस निर्णय पे पुनर्विचार की मांग जो है समाज में और सरकार की तरफ से बड़ी तीव्र गति से हुई पिछले कुछ वर्षों में। और जब पिछले कुछ वर्षों में इसकी जो है तीव्र मांग हुई तो इसमें दो जजमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला जजमेंट आपका Bk.Pavitra, Bk.Pavitra versus Union of India, Bk.Pavitra versus Union of India के तीन लगातार जजमेंट आए 2017 में, 2019 में और 2020 में। ये 2017 वाला जजमेंट है। अब इस 2017 वाले जजमेंट में कर्नाटका स्टेट ने रिजर्वेशन करने के लिए प्रोविजन में दो 2002 का एक एक्ट बनाया हुआ था, जिसके थ्रू वो प्रमोशन में क्या कर रही थी, रिजर्वेशन दे रही थी, और इसको चैलेंज किया गया इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को। तो सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि जब आप रिजर्वेशन दे रहे हैं तो रिजर्वेशन देने में जो M.Nagraj की गाइडलाइन है, यानी कि पहले तो आप ये साबित करिए कि वो बैकवर्ड है, दूसरा कि उसका पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, और तीसरा कि उससे प्रशासन की दक्षता प्रभावित नहीं होगी। इसको बिना साबित किए चूंकि आप रिजर्वेशन दे रहे थे तो इसको क्या किया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। जब अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करने के बाद कर्नाटक सरकार ने इसमें पुनर् जो है एक बार प्रयास किया और रत्ना प्रभा कमेटी बनाई। रत्ना प्रभा कमेटी ने क्या किया, 31 विभागों का, राज्य सरकार के 31 विभागों के पास जाकर के उन्होंने एक डेटा तैयार किया कि किस विभाग में कितना कितना रिप्रेजेंटेशन है, ताकि ये बात क्लियर हो सके कि जो आपका एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन है या नहीं है। और दूसरी जो मैटर है कि एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, तो ये बात की बात थी, पहले एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन, तो रत्ना प्रभा कमेटी ने 31 जो है विभागों का अवलोकन किया और इस बारे में ला करके एक जो है रिपोर्ट प्रस्तुत की। और जब रिपोर्ट प्रस्तुत की गई तो रिपोर्ट प्रस्तुत की गई, इसको चैलेंज किया गया पुनः जो है आपके Bk.Pavitra versus Union of India, इसका जो साइटेशन है वो है 2019। इसको सुप्रीम कोर्ट ने वैलिड मान लिया, ठीक है। हालांकि इसमें बैकवर्डनेस का डेटा और जो है बैकवर्डनेस का डेटा जो है प्रस्तुत नहीं किया गया था। यही दो जो है एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन और एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन के बारे में जो प्रावधान थे उसी को कर दिया गया था। इसको क्यों नहीं प्रस्तुत किया गया था तो इसके बारे में भी मैं बता देता हूं। यही जो मुख्य मुद्दा है हमारा, ध्यान रखिएगा कि ये 2019 का जजमेंट है, ये पहले 2017 का था, अब ये 2019 का है। 2018 में एक जजमेंट आया है, इसी जजमेंट ने सारी चीजों को बुरे तरीके से बदल दिया है। अब इसको जरा समझ लीजिए। Jarnail Singh versus Lakshmi Narayan Gupta, Jarnail Singh versus Lakshmi Narayan Gupta, 2018 supreme court. 2018 में जब सुप्रीम कोर्ट में मैंने बताया था आपसे कि 2006 के नागराजन के निर्णय के बाद क्या हुआ, बहुत ही ज़्यादा कठिन हो गया कि क्या किया जाए, प्रोन्नति में आरक्षण जो है दिया जाए, और इस पे लगातार जो है मांग की जा रही थी। तो ये मांग उठते हुए सुप्रीम कोर्ट तक आई इस केस में, और इस केस में जो है मांग की गई कि M.Nagraj का जजमेंट जो है, सेवन बेंच का जजमेंट है, उसको एक लार्जर बेंच को भेजा जाए, क्योंकि M.Nagraj का जजमेंट जो है वो इंदिरा साहनी के जजमेंट के कंट्राडिक्टरी कहीं ना कहीं है, और जो कंडीशन ले डाउन की गई है वो कंडीशंस कठिन है, और इससे जो है जो संविधान का प्रावधान है 77वां संविधान संशोधन, वो पूर्णतः जो है कार्यरत नहीं हो पा रहा है। इसकी जो है मांग की गई थी। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो तीन शर्तें थीं आपको बताया था नागराजन के केस में कि पहली चीज की बैकवर्डनेस का डेटा लाइए, ठीक है, पिछड़ेपन का डेटा लाइए। दूसरा क्या बताया कि not adequate representation, यानी पर्याप्त प्रतिनिधित्व का अभाव नहीं है। और तीसरा क्या था, प्रशासन की दक्षता। बहुत ध्यान से समझिएगा, जब सुप्रीम कोर्ट ने अपना निर्णय दिया तो उन्होंने कहा कि बैकवर्डनेस तो पहले से ही क्लियर है, इस बैकवर्डनेस का डेटा आपको देने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप रिजर्वेशन चाहते हैं तो आपको देना होगा डेटा कि जिस क्लास को आप प्रमोट कर रहे हैं, रिजर्वेशन दे रहे हैं प्रमोशन में, उनका एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन जो है उस क्लास में नहीं है। यानी कि अगर क्लास सी से आप क्लास बी में जो है S C को रिजर्वेशन दे रहे हैं तो S C का रिजर्वेशन इस बेसिस पे दे रहे हैं क्योंकि इस क्लास में S C के मात्र अभी दो ही लोग हैं, इसमें पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो आप दे रहे हैं। और प्रशासन की दक्षता, तो ये दो चीजों को आपको साबित करना होगा, इसमें हम कोई ढिलाई नहीं दे सकते। और पहली बार जो है क्या किया, क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट जो है अप्लीकेबल किया है इसी केस में। पूछा जा सकता है आपसे कि S C S T के लिए रिजर्वेशन इन प्रमोशन वाले मैटर में क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट किस केस से लाया है, तो क्रीमी लेयर, ठीक है, क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट जो है इस केस में लेकर के आए और कहा कि क्रीमी लेयर से ऊपर के जो लोग हैं उनको जो है रिजर्वेशन में, प्रमोशन में रिजर्वेशन ना दिया जाए। तो ये दो शर्तें थी और ये दो शर्तें 2018 में आ गया ये जजमेंट, और मैंने बताया कि 2019 में ये जजमेंट आया था, जबकि 2017 वाले जजमेंट में Bk.Pavitra के 2017 वाले जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि चूँकि नागराजन के गाइडलाइंस का वॉयलेशन करता है इसलिए मान नहीं होगा। उसके बाद रत्ना प्रभा कमेटी बैठाई गई और इसी दौरान 2018 में जजमेंट आ गया कि बैकवर्डनेस का डेटा नहीं देना है, इसलिए बैकवर्डनेस का डेटा नहीं दिया और 31 विभागों का निरीक्षण करने के बाद रत्ना प्रभा कमेटी ने अपना डेटा दिया था, जिसपे उच्चतम न्यायालय संतुष्ट हुआ और उसने माना कि हाँ एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है और प्रशासन की दक्षता इसमें बरकरार रहेगी। तो कर्नाटका का जो रिजर्वेशन एक्ट था उसको 2018 में जो नया बनाया गया था उसको वैलिडेट कर दिया। तो यहाँ से ये Bk.Pavitra का जजमेंट है, ठीक है। अब जो अब डिसीजन आया है, ठीक है, अभी जो पिछले हफ्ते जो डिसीजन आया है, जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं इसको, ठीक है, पिछले हफ्ते ये डिसीजन आया है, उस डिसीजन के ऊपर चलते हैं। क्योंकि अब देखिए समस्या क्या है कि अभी भी ये दो शर्तें ऐसी हैं जिनका अनुपालन किया जाना अपरिहार्य है, मैंडेटरी है। और एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन का डेटा कैसे लाएँ, क्लास के हिसाब से लाएँ या फिर कैडर के हिसाब से लाएँ, ये प्रशासन की दक्षता प्रभावित होगी अथवा नहीं होगी, इसको किस तरीके से कोर्ट में सेटिस्फाई करें, इसको लेके उलझन है। हालाँकि कहीं ना कहीं इसमें यह भी प्रतीत होता है कि ये पॉलिटिकल will की कमी की वजह से है, क्योंकि ये इतना बड़ा मैटर नहीं है कि जिसको ऐसा किया ना जा सके, ऐसा किया जा सकता है। लेकिन अब वास्तव, वास्तविक स्थिति क्या है इस बारे में जो है नहीं पता। जो संवैधानिक प्रावधान है मैं आपको बता रहा हूं, उनको समझिए कि क्या है। अब जो नया जजमेंट आया है, जजमेंट जो नया आया इसका जो नाम है वो है Jarnail Singh, Jarnail Singh versus Lakshmi Narayan Gupta, जो 2018 में आया है, वही केस लॉ है, ठीक है, पूरे तरीके से नाम जो है वो <coughs> वही है। यहाँ पे एक चीज जो है गड़बड़ हो गई, लक्ष्मी नारायण गुप्ता एंड अदर्स, ठीक है। तो लक्ष्मी नारायण गुप्ता के केस में जो है अब पुनः इसकी मांग जो है उठी कि जो सुप्रीम कोर्ट ने 2018 वाले अपने जजमेंट में जो दिया हुआ है, ये जजमेंट ही क्या है आपके इंदिरा साहनी के जजमेंट के अगेंस्ट है, क्योंकि इंदिरा साहनी सॉरी नागराजन के जजमेंट के अगेंस्ट है, क्योंकि नागराजन के जजमेंट ने सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को तो वैलिडेट कर दिया और कहा कि प्रमोशन में रिजर्वेशन आप दे सकते हैं, और इसके बावजूद भी इन शर्तों के कारणवश जो है ये नहीं हो पा रहा। सुप्रीम कोर्ट ने फिर से जो है सरकार की सारी जो है मांगों को जो है।
नकार दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है वो बहुत ही, जो टर्मिनोलॉजी यूज की है उसको मैं आपको बताने का प्रयास करता हूं कि court can not, court can not lay down yardstick for determining adequacy of representation. यानी न्यायालय जो है ये जो पर्याप्त प्रतिनिधित्व वाला जो व्यवस्था है कि राज्य की राय में पर्याप्त प्रतिनिधित्व ना हो, और जो आपका M.Nagraj में कह दिया गया है कि पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, इस बात का डेटा दीजिए, और लक्ष्मी नारायण गुप्ता 2018 में भी कह दिया कि इस बात का डेटा दीजिए, तो अब कोर्ट ये नहीं बताएगी कि ये डेटा आप किस प्रकार से निकालेंगे, ठीक है। It is the duty of the state, it is the duty of the state to start taking the data of the adequacy of the represent और non adequacy of the representation. ये राज्य की जिम्मेदारी है कि वो किस तरह से जो है इसका डेटा निकालता है। एक चीज और जो है सुप्रीम कोर्ट ने कही है कि आप जब एडिक्वेसी ऑफ रिप्रेजेंटेशन का निर्धारण करेंगे तो कैडर को यूनिट मानेंगे, कैडर, ठीक है, कैडर हो गई unit for the collection of adequacy of non representation of the said class, यानी कि कैडर को माना जाएगा एक यूनिट के रूप में इस बात का निर्धारण करने के लिए कि जिस वर्ग को आप देना चाहते हैं रिजर्वेशन, उस वर्ग का उस कैडर में क्या है, पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, ना कि पूरा का पूरा क्लास आप रखेंगे, ठीक है। तो कैडर के बेसिस पर आप इसको क्या करेंगे, डिसाइड करेंगे, ना कि एंटायर सर्विस यानी संपूर्ण सेवा को आप नहीं लेंगे कि जैसे जो भी सेवा है भारत प्रशा जो है भारतीय प्रशासनिक सेवा या भारत पुलिस सेवा, इस पूरी सेवा को नहीं लेंगे, उसमें जो कैडर वाली व्यवस्था होती है उसके बेसिस पर आप क्या करेंगे, इस बात का निर्धारण करेंगे। और ये राज्य की जिम्मेदारी है कि वो इसका निर्धारण करे कोर्ट इस बारे में जो है कोई पैमाना नहीं देगा, बस कोर्ट ने यही कहा कि कैडर के बेसिस पे ये होना चाहिए और साथ साथ कह दिया कि जो शर्तें लगाई गई हैं नागराजन के जजमेंट वाली और जो है लक्ष्मी नारायण गुप्ता के जजमेंट वाली कि एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन आपको देना होगा और प्रशासन की दक्षता इससे प्रभावित नहीं होगी, इस बात का डेटा दिए बगैर आप रिजर्वेशन में प्रमोशन नहीं दे सकते। तो 2022 का ये जो जजमेंट है, ठीक, 2022 में अभी जो है ये जजमेंट आया है कुछ दिनों पहले ही, और इसी में कोर्ट ने ये बात कही है। आप देखेंगे कि सुर्खियों में ये जो है चल रहा है कि ये यार्ड स्टिक कोई पैमाना कोई जो है नहीं देंगे, कोई पैरामीटर जो है कोर्ट नहीं डिसाइड करेगा, और ये राज्य की जो क्या है दायित्व है कि वो इस बात को डिसाइड करे कि कैसे हम ये माने कि एनएडिक्वेसी ऑफ रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, कि रिक्वायर्ड पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, इसका निर्धारण करने की जिम्मेदारी राज्य की है। हालाँकि कैडर को एक पैमाना मानना चाहिए, ना कि संपूर्ण क्लास को जो है कि पूरा का पूरा वर्ग ही नहीं रहे, इस आधार पर आप नहीं देंगे, कैडर के बेसिस पर करें, क्योंकि अब सरकार है, सरकार के कई सारे विभाग हैं, हर विभाग में अलग-अलग जो है तरीके से क्लास बी है, क्लास बी है, क्लास सी है, तो ये जो प्रमोशन वाली बात है इसको लेकर के जो पैरामीटर है वो कोर्ट नहीं डिसाइड करेगी, ये राज्य जो है इसका क्या करे, सबूत ला करके हमें दे कि हाँ वास्तविक रूप में हमने इस बारे में जो है सर्वे किया है और सर्वे के बाद एक रिपोर्ट है जहां पे पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं प्रतीत होता और कोर्ट उसे सेटिस्फाई हो जाए तो कोर्ट इसको अलाउ कर देगी, अदरवाइज जो है ये प्रमोशन में रिजर्वेशन अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, despite of this fact that the reservation in promotion is an fundamental right under clause four A of article 16 of the constitution of India. ठीक है, तो ये पूरा का पूरा प्रावधान था जो है आप, आप देख रहे हैं कि पांच छह जजमेंट है, वहां से शुरुआत होकर मैं 2022 तक के स्थिति पे आपको ले आया हूं। और जो रिजर्वेशन देने में समस्या है वो ये है, तो आपसे काफी सारी चीजें इससे क्लियर होती हैं, आपका मेंस का राइटिंग भी जो है इससे लगभग क्लियर हो जाएगा। छोटे से जो है आ, वीडियो में मैंने सारी चीज़ों को बताने का प्रयास किया है। अब आपको बहुत उसमें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्रक्स आपके दिमाग में है तो ये आपके लिए लाभदायक हो सकता है। अगला जो वीडियो मैं लेके आऊँगा, मैं प्रयास करूंगा कि कॉन्सिक्वेंटल सीनियरिटी या अनुवर्ती वरिष्ठता पे जो है लेके आऊं, और मैं प्रयास करूंगा कि संविधान के विभिन्न टॉपिकों के ऊपर जो है मैं वीडियोस लेके आऊं। अगर आपका कोई ऐसा विशेष टॉपिक है जो आपके समझ में नहीं आता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से या क्रिमिनल लॉ से रिलेटेड कोई भी ऐसा टॉपिक है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर कमेंट मुझे उस हिसाब से ज़्यादा मिलते हैं उस टॉपिक के रिलेशन में तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो ये था एक मेरा छोटा सा प्रयास। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट से मेरा जो है काफ़ी मनोबल बढ़ता है और मैं प्रेरित भी होता हूँ कि मेरी चीज़ें लोगों को पसंद आ रही हैं तो इस पर और ज़्यादा बढ़ चढ़ के इस पर काम किया जा सकता है। चलिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपके उज्जवल और काम उज्जवल भविष्य की मैं कामना करता हूँ। फिर मिलेंगे। बहुत-बहुत शुक्रिया।